हाई दोस्तों आप सबका स्वागत है डिफेंशेल इक्वेशन के नए सेशन में यही जो सेशन रहेगा यह पूरा हिंदी में रहेगा कुछ लोगों की रिक्वेस्ट के रिक्वेस्ट पर मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तो यहाँ पर आज हम सिखेंगे order and degree of the differential equation अगर आपको इस topic देखेंगे नोट्स चेह रहेंगे तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वासे आप अपनी PDF की notes डाउनलोड कर सकते हो तो चलिए आज हम देखते order and degree of the differential equation तो order and degree of the differential equation देखने से पहले हम पहले देख तेकि differential equation क्या होता है अगर आपको एक equation दिखता है अगर आपको एक equation देया है यहाँ एक e x dx प्लस e y dy equal to 0 मतलग जबी भी आपको dx और dy की term दिखेंगी equation में तो वो differential equation होगा अभी यह में आपको यहाँ पर differential equation की form में arrange कर के बता दाओ सो यह हो गया differential equation सो कभी भी आपको यह dy by dx मिलेगा तो उससे कहते है ordinary differential equation यहाँ पर औरेक टाइब रहता है वो रहता है partial differential equation वो कैसे रहता है वो देखते है जबी भी आपको equation में daba u by daba x plus daba u by daba y equal to 0 मतलब क्या होगा यह differential equation of u with respect to x और यहाँ पर रहता differential u with respect to y मतलब क्या है कि यह जो u है वो function of f of x function है x और y का मतलब कि आप पहली बार u को differential with respect to x करेंगे और y को constant पक्रेंगे next time पे आप क्या करोगे u को differentiate with respect to y करेंगे और x को आप constant पक्रेंगे so इस type की equation को हम प्रहते है partial differential equation पर हम इस series में सिफ differential equation ही देखेंगे मतलब इस type के problem ही देखेंगे सो पहले session में हम देखते है order and degree of the differential equation order and degree of differential equation क्या है वो देखते है सो पहले देखते है order order क्या होता है सो order रहता है higher derivative of differential equation मतलब differential equation में जो भी higher order रहेगा मतलब वो first order है second order है third order है जो भी higher order है वो हम consider करेंगे order of the differential equation वहाँ पे multiple भी हो सकते है कैसे वो देखते है यह हमारे पास equation है b square y by dx square plus dy by dx equal to 0 सो इस equation में क्या है कि जो d का order है वो 2 है और यहाँ पे d का order है 1 मतलब कुछ विदिया नहीं मतलब 1 consider करेंगे तो यहाँ पे second order है so order क्या हो गया इसका 2 क्योंकि हमें maximum order derivative पकरना है तो इसलिए 2 कभी भी आपको अगर d n y by dx n इस तरह का differential equation होगा तो यहाँ पे जो n है वो रहेगा आपका order मतलब क्या हो गया कि जो n है उससे आप बोलोगे order मतलब क्या हो गया यह equation है nth order तो इसलिए साब से आप order find out कर सकते हैं अभी हम देखते हैं degree of the differential equation तो degree of the differential equation क्या है वो देखते हैं degree है higher power of higher derivatives मतलब क्या है हमें पहले order find out करना है और जो order हैगा उसका हमें power find out करना है मतलब देखिए सिंपल यहापर पिछला example लेते हम पंसिडर करेंगे हमें यहापर square है d square y by d square का square है तो यहापर हमें check करना है बट यहापर एक condition होती है वो condition रहती है कि यह free from radicals and fraction मतलब क्या है कि जो भी differential equation होगा वो free from radicals and fraction अभी यह radicals और fraction क्या है fraction मतलब मतलब हर एक को पता ही होगा कि जब भी आपके पास ऐसा को equation होगा d y by dx upon d square y by dx मतलब क्या है कि denominator में d square y by dx है तो यह होगया fraction तो हमें यह fraction remove करना होगा कोई भी method यूज़ कर सकते है multiplication या cross multiplication आप यूज़ करके यह fraction remove करना है और उसके बाद ही आप degree find out करोगे और radicals, radicals मतलब क्या होता है कि root यह cube root हो सकता है fifth root हो सकता है या फिर square root हो सकता है कोई भी root होगा वो आपको remove करना है आप दोनो side पे squaring करके यह root निकाल सकते हो तो आपको पहले यह दो चीज़े जहान में रखने जबी भी आप degree find out करोगे तब तो इसका हम degree find out करते है तो यहाँ पर देखे है यहाँ पर कोई radicals मतलब कोई root नहीं है square है square चलेगा पर root नहीं चलिए और fraction fraction कोई नहीं है तो हम यहाँ से dv directly find out करो सकते है तो first हम find out करते है order order क्या है highest derivative कितना है इसका derivative यह first derivative है यह second derivative है so order हमारा हो गया 2 और हमें degree find out करने है तो degree क्या होगी यहाँ पर highest power of higher derivative higher derivative कुन सा है यह d square y by dx square उसका power तो उसका power कितना है 2 so वो हो गया degree so order भी 2 है degree भी 2 है अभी हम example के द्वारा यह समझ लेते है तो यहाँ पर हम देखते है हमें एक question दिया है find the order and degree of differential equation so equation है d square y by dx square plus dy by dx plus 4x equal to 0 so यहाँ पर देखते है हमें पहले order निकलना है order हम easily find out कर सकते है यहाँ पर देखते है order क्या है second order maximum है यह वो first order है so maximum ones है second तो हम order निकलेंगे so order है second order अभी हमें degree find out करने है तो degree find out करते समय है दो चीज़ धान में रखनी है जो equation रहेगा वो free from radicals रहेगा वहाँ पर कोई भी root नहीं होना चाहिए और second thing वहाँ पर कोई भी fraction नहीं होना चाहिए तो यहाँ पर कोई root है नहीं है कोई fraction है वो भी नहीं है तो हमें directly उसकी degree मिल जाएगी तो यह degree क्या रहेगी higher power of higher derivative higher power higher derivative कौन सा है यह higher derivative है उसकी power कितनी होगी अभी कोई power नहीं है मतलब 1 तो यहाँ पर 1 मतलब इस differential equation की order 2 है और degree 1 है अभी यहाँ पर देखते हैं हमें next differential equation की order and degree find out करने का है equation है d square y by dx square the whole square equal to dy by dx plus 4 raise to 3 by 2 अभी हमें यहाँ पर order and degree of the differential equation find out करनी है so order हम easily find out को सकते हैं इसके order कितनी है second order है और इसके order 1 है मतलब यह one order और यह second so higher derivative को उन सा है यह तो हमारी order क्या होगी order second होगी जो higher है अभी हमें degree निकल गए so degree निकलते समय आपको दो चीज़ देन में रखनी है पिछले problem में हमने देखा था कि हमें free from radicals and fraction नहीं चाहिए तो यहाँ पर हम देखते fraction तो कुछ नहीं है पर यहाँ पर जो 2 है यह root में है मतलब क्या होगा कि यहाँ पर root है वो हमें निकालना है so वो root निकालना है हम क्या करेंगे squaring on both sides तो यह आपर ही में लिखता हूँ इसे side में सौल करता हूँ अभी हम squaring on both sides करेंगे तो squaring करते है हम क्या करेंगे यह 2 है यहाँ पर square करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा d square y by dx square 2 था उसको 2 into 2 हो जाएगा मतलब यह क्या हो गया 2 into 2 हो गया तो यह हो गया 4 equal to यह है dy by dx plus 4 यहाँ पर 3 by 2 है into 2 हो जाएगा क्योंकि squaring कर रहे तो यह 2 to cancel हो जाएगा तो c यहाँ पर बज़ेगा 3 मतलब power 3 हो जाएगा वहाँ पर यह equation का और यहाँ पर 4 हो गया तो अभी हमें degree find out करने है कोई भी हमेरे पस radicals या फिर fraction नहीं है तो हमें यह degree निकाल लिए तो higher power of higher derivative higher derivative कोई सा है d square y by dx कोई और उसका power कितना है 4 तो यह होगे higher power of higher derivative सुई इसलाब से आप order and degree of the differential equation find out कर सकते हैं फिलाल इस वीडियो में इतना ही यहाँ पर हम कुछ questions solve करेंगे तो first question है find the order and degree of the differential equation हमारे बाद दो differential equation दिए है उसकी हमें order and differential equation उसकी हमें degree and order find out करें तो degree find out को तो इस हमें यहाँ फिल और order यू find out स्क्रांट गरा जाए तोटी radicals और fraction नहीं ज़िए थम विक्ते इस कैसे करना है तो यहाँ पर लिखते ही यहाँ पर हमें बनाद चले है कि dy by dx है यह fraction नहीं तो हमें यह fraction remove करना होगा तो fraction remove करने के लिए हम टेया बनेंगे throughout dy by dx से multiply करेंगे तो dy by dx से multiply करेंगे dy by dx से multiply करेंगे dy by dx यहाँ पर हो जाएगा whole square यह dy by dx और यह dy by dx उसका multiplication होने के पाद हो square बन जाएगा एक चित जहाँ नहीं नहीं इसके पावर बढ़ती है तो यहाँ पर पावर बढ़ती है यहाँ पर पावर बढ़ती है इक्वर टू x dy by dx प्लस 2 तो यहाँ पर हमने फ्रेंग्षर remove कर दिया अभी हम order and degree find out करेंगे तो order क्या होगी high derivative को उसा है dy by dx यहाँ भी dy by dx तो यहाँ पर order कितने first इसके भी first किले तो हम first इपावर करेंगे तो order होगी अबर और हम यह भी degree find out करें तो degree के ऐसे कैसे find out करेंगे higher power of higher derivative higher derivative को उसा है dy by dx दोने जोला पर सेम ही है पर higher power कोंसी है power कोंसी है 2 तो यहाँ पर हम power या degree भोलेंगे 2 है अब हम next problem देखें यहाँ पर हमें पता जाता है कि यह जो है वो पूरा radicals में है तो हमें वह निक्री करते है उसको simplify form में लाते है और बाद में उसके order and degree find out करते है तो वह निकाल लेगे हमें स्क्वेरिंग करना पड़ेगा तो स्क्वेरिंग करके इस दोन साट पर तो क्या होगा वह स्क्वेर ररिषी स्क्वेर पर इसलोर प्लूर है और यहां पर कुछ हूए गागों स्क्वेर में पर स्क्वnaire 2 दीया पर पर शस्क्वेर definite नहीं और यहां पर 3 बचल जाएक अब वह रीमे जाए वाय पर उसकोश हो किस्वेरिंग हम पर दोग है करेंगे और यहां पर यहां पर ऑंधिफ आख करेंगे तो पर को सके को यह हो तो हआई पावर आप हाई रावर कौन सा है यहां और अब है तो अब आपको इस टॉपिक रिटर कोई भी नोच चाहे रहेंगे तो आपको लिंक डिस्क्रिप्षन में मिल जाएगी वहाँ पर जाके आप इस टॉपिक के रिटर PDF नोट्स डाउनलोर पर सकते हूँ दन्नेवाद